हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते हैं। मैं हूं जावेद और आज हम लोग बात करेंगे अबाउट the kashmir problem. जहां दोस्तों, one of the gravest problem after after independence India में कहीं ना कहीं ये kashmir problem आज भी एक मुद्दा बना रहा है। Well, right from the time of 1947, that means from Indian independence till now, अभी भी कश्मीर को लेकर बहुत सारे अटैक्स होते हैं एंड प्रॉब्लम्स होते ही रहते हैं। वेल, ये प्रॉब्लम कब से ओरिजिनेट कर रही है, पर्टिकुलरली इसके you know जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रहा है उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। इसका एक बैकग्राउंड रहा था इस प्रॉब्लम को लेकर, बैकग्राउंड के बारे में बात करेंगे, राइट। उसके बाद फिर जो इसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है, for example instrument of accession उभर कर सामने आया था, राइट, और as a result of which इसके इम्पैक्ट क्या हुए थे, एंड फिर फर्दर सीज फायर होता रहा, and then finally you know आज भी ये प्रॉब्लम जो है you know एक वॉल्केनिक इरप्शन के तौर पर शक्ल बदलता ही जा रहा है। सो, इन चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So have we start this video. तो मैं पहले आपको बता दूं कि इन द ईयर 1947 इंडिपेंडेंस, हिंदुस्तान को आज़ादी मिली। हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो अलग अलग सॉवरेन स्टेट्स, सॉवरेन कंट्री के हैसियत से दुनिया के नक्शे में शामिल हो गए। एंड then एक जो प्रोविज़न बनाया गया था कि हिंदुस्तान में, यानी बंटवारे से पहले, पार्टीशन से पहले जितने भी नेटिव स्टेट्स थे, जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे, उनको ये ऑप्शन दिया गया था कि वो आइदर हिंदुस्तान के साथ शामिल हो जाए, मर्ज हो जाए, या फिर पाकिस्तान के पास चले जाए। तो यहाँ पर कुछ there were as many as you know, कुछ जगह में रात, कुछ जगह में आता है 560, कुछ जगह में 562, you know, कुछ में 600 के आसपास प्रिंसली स्टेट्स के बारे में नंबर्स बताई जाती है। ये यहाँ पर एक कंट्रोवर्सी है, अलग-अलग लिटरेरी सोर्सेस अलग-अलग तरीके से बताती है। Well, among these princely states one of the जो प्रॉब्लम उभर कर सामने आता वो ये है कि इन प्रिंसली स्टेट्स को या तो हिंदुस्तान या तो पाकिस्तान में शामिल होना था। तो यहाँ पर बहुत सारी जगह ऐसी थी जहाँ पर मुस्लिम मेजॉरिटी थी, लेकिन you know एक हिंदू राजा अपने शासनकाल को चला रहा था, एडमिनिस्ट्रेशन को संभाल रहा था। वेल, कुछ जगह ऐसे भी थे जो हिंदू मेजोरिटी एरिया था, लेकिन बावजूद उसके वहाँ पर कोई मुस्लिम रूलर हुआ करते थे। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन उभर कर सामने आता है। kashmir problem जिसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं, उनमें से ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर भी देखा गया था आफ्टर 1947, यानी आफ्टर इंडिपेंडेंस। सो मैं आपको बता दूं पहले कि कश्मीर जो है prove to be the most knotty problem in the task of accession of native states with the Union of India. तो स्ट्रेटेजिकली कश्मीर इंपॉर्टेंट था from international point of view, ये बात बहुत ऑब्वियस है, राइट। और यही रीज़न है कि आज हिंदुस्तान और पाकिस्तान कहीं ना कहीं अपनी आ, आ, दो, दोनों ही अलग-अलग जो कंट्रीज है अपनी फौजों को वहाँ पर हमेशा तैनात रखती है। सो, आ, मामला ये है कि that covered an area of about eighty four thousand and 471 square miles in the north of India. तो ये एक बॉर्डर है, राइट। और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो बॉर्डर है उस बॉर्डर का नाम है रेड क्लाइफ। जी हाँ, तो दोस्तों ये रेड क्लाइफ बॉर्डर है। सो, मामला क्या हुआ था दरअसल इस प्रॉब्लम को लेकर जो जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रहा है। वेल, हरी सिंह जो कि यहाँ एक हिंदू रूलर थे, राइट, एंड uh, यहाँ पर बेसिकली जो पॉपुलेशन था, मैं आपको बता दूँ, पॉपुलेशन मुस्लिम मेजोरिटी पॉपुलेशन था कश्मीर, लेकिन बावजूद उसके एक हिंदू रूलर वहाँ पर रूल कर रहे थे। सो, मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो पॉपुलेशन वो मुस्लिम मेजोरिटी पॉपुलेशन थी एंड ट्वेंटी फाइव परसेंट दूसरे uh, uh, जितने भी बुद्धिज्म, जैनिज्म और दूसरे कैटेगरी हिंदूज वगैरह वगैरह। सो, यहाँ पर बावजूद इसके you know मामला ये होता है कि you know Lord Mountbatten जो है हरी सिंह को एडवाइस करते हैं टू ज्वाइन आइदर इंडिया और पाकिस्तान। वेल, दोनों ही इंडिया हो या पाकिस्तान हो सेपरेटली अपील कर रहे थे कहीं ना कहीं कि वो हिंदुस्तान के नक्शे में शामिल हो जाए और पाकिस्तान के नक्शे में शामिल हो जाए ताकि उनके पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक मीन्स को ज़्यादा फायदा पहुँच सके। वेल, मैं बता दूँ आपको कि शेख अब्दुल्ला जो कि उस वक्त चीफ थे ऑफ द नेशनल कॉन्फ्रेंस, तो यहाँ पर पॉलिटिकल एजेंडा को भी वही फॉलो कर रहे थे। Main political party of Kashmir, right, began to mobilise public opinion in favour of joining India. तो यहाँ पर मैं बता दूँ आपको कि एक जो सिचुएशन हो रहा था कि लाइक हिंदुस्तान में शामिल होना है या फिर पाकिस्तान में शामिल होना है, तो वहाँ पर एक you know एक डेमोक्रेटिक सेंस रखने वाला आदमी जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की फिर बाद में वहाँ पर you know इन्फोर्स कर दिया जाता है। अभी फ़िलहाल आप लोग जानते हैं कि अगस्त 2019 में you know Kashmir जो कि एक स्टेट हुआ करता था, अब वो स्टेट नहीं रहा, वो एक यूनियन टेरिटरी बन चुका है दो अलग-अलग हिस्सों में, एक लद्दाख के नाम से जाना जाता है और एक जम्मू एंड कश्मीर, एक अलग, दो अलग-अलग टेरिटरीज हो गए, राइट। सो यहाँ पर you know पॉलिटिकल जो एक फिगर थे शेख अब्दुल्ला, वो प्रेशर बना रहे थे, right, and at the same time public opinion को you know in favour of joining India ये उभर कर सामने आ रहा था। बट लेकिन Hari Singh was in favour of Kashmir being a separate and independent state. लेकिन यहाँ पर हरि सिंह चाहते थे कि वो ना हिंदुस्तान के पक्ष में जाएँगे और ना ही पाकिस्तान के साथ शामिल होंगे। तो ये सिचुएशन कहीं ना कहीं you know थोड़ा सा मुद्दा uh, जो है और ज़्यादा मिजरेबल कंडीशन को क्रिएट कर रहा था। वेल, 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस रे, कुछ रेडर्स ने, पाकिस्तानी ट्राइबल मेंस ने यहाँ पर हमला कर दिया। लेकिन उससे पहले भी एक जो मामला होता वो ये है कि दोस्तों कि यहाँ पर you know बात की जाती है कि किसी तरीके से प्लेबिसाइट करवाया जाए, यानी एक वोट करवाया जाए। वोट के बाद ये फैसला किया जाएगा कि ये कहाँ पर बेसिकली ये हिंदुस्तान में शामिल होगा या फिर पाकिस्तान में। वोट बाय द टाइम इस तरीके से वोट करवाए जाने की बात की गई, लेकिन पाकिस्तान को ये डर था कि अल्टीमेटली ये हिंदुस्तानियों के हक में चला जाएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ पर 22 अक्टूबर 1947 को Pakistani tribal man you know tribesman होते हैं ये पठानी वॉरियर, ये हमला करते हैं यहाँ पर कश्मीर में एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट श्रीनगर तक पहुँच जाते हैं, राइट। एंड बहुत ज़्यादा लूटपाट और प्लंडरिंग कहीं ना कहीं वाइड स्केल के तौर पर देखा जा सकता है यहाँ पर। सो, एक एडमिनिस्ट्रेटिव इम्पास इम्पेस क्रिएट हुआ था and in fact administration almost collapse हो चुकी थी। हरी सिंह उस कंडीशन में नहीं थे कि वो वहाँ पर इन्फिल्ट्रेटर्स जो थे वहाँ पठानी वॉरियर्स उनको जवाब दे सके, राइट। सो यहाँ पर एक मामला उभर कर सामने आ रहा कि वो you know Hindustan के साथ समझौता करे, लेकिन हिंदुस्तान के साथ समझौता करने वाला मामला तभी पॉसिबल हो पाता अगर कश्मीर एक लीगल you know एक लीगल फॉर्मेलिटी को पूरा करता और हिंदुस्तान के नक्शे में शामिल होता। वेल मीनवाइल क्या होता है कि uh, इसी टाइप का मामला होता है और एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, जी हाँ दोस्तों, एक लीगल फॉर्मल प्रोसीडर था, प्रोटोकॉल था जो उसको फॉलो करना था कश्मीर को ताकि वो इंडिया के नक्शे में शामिल हो जाए और इस तरीके से पठानी वॉरियर से कश्मीर को बचाया जा सके। वेल, 26 अक्टूबर 1947 शेख अब्दुल्ला वो as the president of the National Conference most popular party of Kashmir की सपोर्ट सपोर्ट करती है this decision of the king. Indian army in इस तरीके से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में साइन किया जाता है। वेल, ये जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन आप कह रहे हैं दैट मीन्स आप कह सकते हो कि ये एक लीगल फॉर्मल प्रोसीडर था। तो इंडियन आर्मी इस तरीके से इंटरवेन करती है ऑन अक्टूबर 27 1947 और इस तरीके से खदेड़ कर बाहर निकालती है पाकिस्तानी रेडर्स को एंड ऑक्यूपाई कर लेती है two third of the Pakistani occupied territories. On October 31 1947 एक इंटरिम गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को फॉर्म किया जाता है कश्मीर में, which was headed by Sheikh Abdullah, being supported by the Indian National Army, right? So uh, यहाँ पर government of Pakistan not only oppose the government of Sheikh Abdullah but also उन्होंने एस्टैब्लिश किया एक parallel government namely Azad Kashmir in the occupied zone. आज कश्मीर का जो हिस्सा देख रहे हैं दोस्तों, मैं बता दूं आपको, कश्मीर दो अलग-अलग हिस्सों में बढ़ चुका है जो अभी हिंदुस्तान के नक्शे में नहीं दिखता है। पाकिस्तान, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है पीओके सुना होगा हम लोगों ने, तो वो अभी आधा कश, कश्मीर जो है वो पाकिस्तानी के पास है एंड आधा कश्मीर जो है वो हिंदुस्तानियों के पास है।
वेल, यहाँ पर देखा जा सकता है दोस्तों माउंटबैटन ने इंटरवेन किया एंड कश्मीर इशू को रिफर किया सिक्योरिटी काउंसिल में, यूएनओ के सिक्योरिटी काउंसिल यानी United Nations Organisation, in order to avoid any major shadow. United Nations चूंकि 1945 में एक न्यूली ऑर्गेनाइजेशन था, in order to, uh, you know, uh, ताकि उसका मोटिव था पीस एंड सिक्योरिटी को इंटरनेशनली यू नो मेंटेन किया जा सके, तो उसके पास ही मामला जाता है एंड वहाँ पर यूएनओ अपने तरीके से इस मामले में इंटरवेन करता है एंड सीज फायर के बारे में बोलता है सबसे पहले, एंड देन बाद में फिर Kashmir problem सिंस 1947 अनरिजॉल्व ही रहा, रहता है, क्योंकि हर मामले में कभी यू नो पाकिस्तान को अमेरिका सपोर्ट करता है, तो फिर 1960s के बाद से, अ, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान को भी सपोर्ट मिलता है फ्रॉम यूएसएसआर। तो ये मामला और एक कोल्ड वॉर का पर्सपेक्टिव बन जाता है अल्टीमेटली ये हमारा Kashmir Problem. यही रीज़न है कि 1991 जब, अ, अ, you know cold war war खत-, कोल्ड, कोल्ड वॉर ख़त्म भी हो चुका है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी ये प्रॉब्लम आज भी एक ग्रेवेस्ट प्रॉब्लम माना जाता है जो दो कंट्री के बीच में आज भी कन्फ्लिक्ट को क्रिएट करता है, राइट। सो ये थी एक छोटी सी कहानी, ये एक ओरिजिन जहाँ से हुआ था वो मैंने आपको बता दिया। अभी आसपास भी यू नो आपने सुना ही होगा कि आए मतलब रोज़ बरोज़ कहीं ना कहीं हमला होता ही रहता है, राइट। वेल, ये कन्फ्लिक्ट, अ, अभी तक अनरिजॉल्व है। टिल देन अगर आपको वीडियो पसंद आया है सो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।